आज के दिन मेरे पूजी पीदाजी का स्वर्गवास वा था यह तारीख यह तिति पिछले एक दसक से लगतार स्रीयमताब बच्चन के इस मृति में और वी इस दिन मुझे मेरे पृताजी के इस अधार के लिए संदेश बेशते हैं जब दो व्यक्तियों में बहुत अटूसने होता है और उसमें उचकम यह अधिक पेख्चाय और पेख्चाय होती है उन संबंदों में बहुत उबाल आता है और बड़े उग्र प्रतिविया होती है संबन जितना अधिर निकट होता है उसकी तूट की चुभन भी उतने मुक्यली होती है पिछले दस वर्सों से मैं बच्चन परवारत से नहीं सिर्फ अलग रहा बलकि अभी प्रेत्न किया कि उनके दिल मेरे लिए नफरा थो लेकिन आज वे अम ताप बच्चन जी ने फिर मेरे पिता जी का सुमरन किया तो मुझे ऐसा लगा कि कि इसी सिंगापुर में दस साथ पहले गुर्दय की विमारी के लिए मया और अमी जी लगवदो मंदे तक साथ रहे और उसके बाद हमारा उनका साथ शूट सा गया है लेकिन दस वर्स वी जाने पर भी उनकी दरंतरता में कोई बादा नहीं आई और लगातार अने का उस्तरों पर जाहे मेरा जन्म दिवस हो अध्मा मेरे पिता जी की इस वर्वास का दिनों हर दिन को इस मरन करके अपने कर्दब का निरोहन करते रहें तो मुझे लगता है कि मैंने भियान अफ्शक रूप से ज्यादा गुरता दिखाएं साथ से उपर जिवें के संध्या होती है और एक बार फिर मैं जिंदिगे और बहुत की चुनावती के बीच से बुजागा मुझे लगता है कि सारजुनिक रूप से मुझे और कोई कारव नहीं तो इस कारव कि हम से उम्री में बड़े हैं उनके प्रती नर्मी रखनी चाहिए थी और जो कोटुबचान मन बोला उसके लिए खेट भी प्रकट कर देना चाहिए मेरे मन में कटुदा और नफरत से ज्यादा उनके ब्यवार के परती निराशा रहे लेकिन उनके मन में लगता है ना तो निराशा है ना तो कटुदा है बलकि कोई ने कोई भाव है इसलिए आज अपने पिता जी को संजाजले देते हुए जो 17 सुमन उन्होंने उनके आधिर में व्यक्त के हैं उसका संप्रेशन करते हुए इसलिए इसलिए प्राथना है कि सबको इसलिए उनके कर्मों का नुसार यह सुचित नया दे और हमें इसलिए इसलिए को छोड़ना चाहिए मज़ा इसके कि हम इस वर के कामकवाज में खुद दखल लें बहुत बहुत देनवाद अमिया मुझी आपके सदेश का अचित उसलिए और हमें इसलिएग अमिया मुझी आपके प्राथना है